हेलो दोस्तों आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है आज मैं मूंग दाल की मंगोरी बनाने जा रही हूं तो चलिए बनाते हैं मैं एक कटोडे मूंग दाल को में दो घंटे भीगो कर उसे अच्छे तरह से धोली हूं अब इसको एक मिसर जार पर डाल कर इसे पीस लेती हूं दरदरा पिसना पड़ेगा मंगोरी के लिए दाल को देखे मैंने दरदरा पिस लिया और इस तोपिये पर खाली कर देती हूं मंगोरी को पिसने के बाद इसको इसमे में दो चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च एट कर रही हूं साबू जीरा दो चम्मच इसको एट कर रही हूं मेरे पास हींग नहीं है इसलिए में हींग एट नहीं करो अगर आप लोग के पास होगा तो आप एट कर लीजिगा इसको इसको मैं अच्छे तरह फेट रही हूं इसमें नमक एट नहीं किया जाता है मंगोरी का पेस्ट फ्लॉपी हो गया है अब मंगोरी तोडने के लिए रेटी हो चुका है मैंने एक थाली ले लिया है और उसे अच्छा से तेल से ग्रीस कर ली हूँ इसे करने से मंगोरी थाली में चिपकता नहीं है मैं थोड़े से मंगोरी बना रहे हूँ इसलिए थाली में बना रहे हूँ अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो एक पोल्ठीन का सीट ले लीजिए उस पे तेल ग्रीस करके अब बना सकते हैं अब मैं इससे छोटा छोटा थोडा थोडा करके महोरी तोड रहे हैं अब अपने हिसाब से छोटा बड़ा बना सकते हैं अब बना सकते हैं देखे मैं तीनों थाली में मंगोरी तोड ली हूँ और अब इसे मैं धूप में सुखा देती हूँ इसे दो-तीन दिन तक अच्छे करे धूप में डालना पड़ेगा उसके बाद मंगोरी अच्छी तरह से सुख जाएगी यह रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा